धृतराष्ट्र उवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सवः मामकः पांडवाश्चैव किम कुर्वत संजय। मित्रों, ये भगवद् गीता का सबसे पहला श्लोक है और मुझे ये श्लोक बहुत अच्छा लगता है। वास्तव में इस श्लोक में बहुत सारा ज्ञान है। तो मैंने ऐसे सोचा कि आप में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि मुझसे आग्रह कर रहे हैं कि मैं भगवद् गीता पर कुछ वीडियो बनाऊं, तो आज हम इस श्लोक के ऊपर चर्चा करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि ये जो श्लोक है इसमें क्या महत्वपूर्ण ज्ञान है जो कि हमें दिया गया है।
युवाकुहि शचीनां युवाकुसुमतीनां भूयाम वाजदाव्नाम्।
तो मित्रों, इस श्लोक का चलिए सबसे पहले अनुवाद करते हैं। तो इसकी जो सबसे पहली पंक्ति है उसमें बोला जाता है धृतराष्ट्र उवाच, अर्थात धृतराष्ट्र बोले। फिर बोला जाता है धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे, अर्थात धर्म क्षेत्र में और कुरुक्षेत्र में। समवेता युयुत्सवः, अर्थात इकट्ठे होकर युद्ध की कामना से। फिर मामका पांडवाश्चैव, मेरे और पांडव के पुत्र, किम कुर्वत संजय, संजय उन्होंने क्या किया। तो पूरा अर्थ हो जाता है कि धृतराष्ट्र जो है वो संजय से पूछ रहे हैं कि धर्म क्षेत्र में, कुरुक्षेत्र में एक साथ इकट्ठे होकर युद्ध करने की कामना से जो मेरे पुत्र और पांडव के पुत्र हैं वो इकट्ठे हुए हैं, वो उन्होंने क्या किया। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे ये समझना चाहिए कि ये जो प्रश्न है ये सबसे पहले ऐसा क्यों दिखाया गया कि ये धृतराष्ट्र पूछ रहे हैं। तो उसको समझने के लिए हम जो है धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र को समझते हैं। तो धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र जैसे बोला जा रहा है तो उसमें धर्म क्षेत्र यानी धर्म क्षेत्र, और कुरुक्षेत्र जो है उसमें हम एक रूप से समझते हैं कि अच्छा ये कुरुक्षेत्र जो है ये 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 जगह है जहाँ पर कि जो युद्ध हुआ था वो हुआ था। परंतु यदि आप हिंदू हिंदू ग्रंथों को पढ़ें तो आप ये समझ लीजिए कि वहाँ पे जिस भी नाम का उपयोग किया जा रहा है ना, तो वो नाम भी कुछ सोच के ही उसका उपयोग किया जा रहा है। ऐसा नहीं कि उन्होंने नाम का उपयोग ऐसे ही कुछ कर लिया है, उसके पीछे कुछ ना कुछ सोचा होता है तभी ऐसे कहा जाता है। तो जो कुरुक्षेत्र है उसमें जो महत्वपूर्ण शब्द है वो है कुरु। और हम जानते हैं कि जो महाभारत की जो घटनाएं हुई हैं वो जो है कुरुओं के बीच में हुई है। और कुरु को बोला जाता है कि जो उत्तर भारत का क्षेत्र है, जो कि दिल्ली के आसपास वाला क्षेत्र है, उसको कहा जाता है कि ये जो क्षेत्र था ये कुरु था। तो वो तो है ही, परंतु संस्कृत के साथ में एक बहुत ही अच्छी बात आप कह सकते हैं और कई बार आप कह सकते हैं कि बुरी बात भी है, वो ये है कि संस्कृत में किसी भी शब्द का कभी भी एक अर्थ नहीं होता है, उसके कई अर्थ होते हैं और उनका उपयोग बहुत सुंदरता के साथ में किया जाता है। तो जो कुरु शब्द है उसका अर्थ वास्तव में एक और जो होता है वो होता है कर्म करना, करना।
तो कुरुक्षेत्र उस प्रकार से देखा जाए तो कर्म का क्षेत्र हो गया। तो यदि आप उसको उस प्रकार से देखते हैं तो फिर ये धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र जो होता है वो बन जाता है धर्म क्षेत्र कर्म क्षेत्र। और जो ये संसार है वो वास्तव में कर्म क्षेत्र है और धर्म क्षेत्र है, दोनों ही है, क्योंकि यहाँ पर हम कर्म करते हैं और यहाँ पर जो है धर्म जो है वो भी हमें हमें इकट्ठा करना होता है और धर्म जो होता है वो उसमें परिवर्तन होते रहते हैं और स्थिति के अनुसार जो है धर्म की ओर बढ़ना होता है। तो उस रूप से देखा जाए तो यहाँ पे ये जो संसार है ये धर्म क्षेत्र भी है और कर्म क्षेत्र भी है। कर्म हमारा हो गया और जो हमारा कर्म होता है वो धर्म की ओर होना चाहिए। तो यदि आप महाभारत को देखते हैं तो महाभारत में जो पूरे फसाद की जड़ कहेंगे तो वो जो है वो धृतराष्ट्र ही हैं, क्योंकि धृतराष्ट्र जो हैं वही ऐसे व्यक्ति हैं जिनके कारण ये पूरा युद्ध हुआ, क्योंकि वही थे जो कि अपने पुत्र मोह में फंस गए और अपने पुत्र मोह में फंसने के पश्चात जो है वो अंधे हो गए। और उन्होंने जो है ऊपरी तौर पे तो भले आप देखें तो वो जो है ये दिखाते थे कि भाई वो पांडवों से प्यार करते हैं, परंतु अंदर ही अंदर यदि देखा जाए तो वो यही चाहते थे कि उनके जो पुत्र हैं वो राजा बने। तो धृतराष्ट्र को जो है एक रूप से आप देखें तो वो ही वो व्यक्ति हैं जो कि पूरे जो पूरा जो महाभारत हुई है उसके पीछे का मूल कारण है। और इसीलिए जो है महाभारत में यदि आप देखें तो सबसे लंबा जो एक व्यक्तित्व आपको देखने को मिला है जो कि आरंभ से लेकर अंत तक है वो धृतराष्ट्र ही है। और जो पूरी महाभारत हो रही है तो एक रूप से समझाए तो वो जो है वो महाभारत धृतराष्ट्र के ही कारण हो रही है, क्योंकि उनके ही मन में जो है एक शंका बनी हुई है। तो यहाँ पे जब उन्होंने बोला कि धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र, तो वो धर्म और कर्म दोनों को साथ में लेके आए हैं। और जैसा कि हम समझते हैं कि इस संसार में यदि आपको अच्छे से रहना है तो आपका कर्म ऐसा होना चाहिए जो कि धर्म की ओर जाए, धर्म से जो है वो संलग्न होना चाहिए, तभी जो है आप जीवन में सुखी रह सकते हैं। परंतु धृतराष्ट्र जो हैं उनके यदि आप कर्मों को देखें तो वो जो कर्म है वो बिल्कुल धर्म से नहीं है। उनको पता है कि उनका धर्म वास्तव में क्या, उनका धर्म यही है कि उनको जो अपना राजपाट है उससे हट जाना चाहिए और युधिष्ठिर को जो है उन्हें राजा बना देना चाहिए, परंतु वो ये कर नहीं पा रहे हैं। तो उनको पता है कि उनका धर्म तो यही है, लेकिन वो अपना उनका जो कर्म है वो उससे विरोध में है। तो इसी कारण से जो है यदि आप पूरी महाभारत को पढ़ें तो आप पूरी महाभारत में आरंभ से लेकर अंत तक ही आप देखें कि जो धृतराष्ट्र है वो पूरे समय रोते ही रहते हैं, और वो कारण इसीलिए कि उनके साथ में कि उनका जो कर्म है वो उनके धर्म से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर जब ये पूछा जा रहा है ना, जब ये दिखाया जा रहा है कि धृतराष्ट्र जो है वो ये प्रश्न पूछ रहे हैं कि धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र में मेरे पुत्र और पांडव के पुत्र जो हैं उनके उन्होंने क्या किया, तो यहाँ पर वही है कि आ, क्योंकि वो जो है उनका जो धर्म है और जो उनका कर्म है वो एक दूसरे से संलग्न नहीं है। इसी कारण से जो है उनको उनके मन में एक चिंता का भाव उत्पन्न हो रहा है। यदि आप अपने कर्म ऐसे करते हैं जो कि धर्म की ओर जाते हैं तो आपको कभी भी चिंता नहीं होगी किसी को भी लेकर। परंतु आप देख सकते हैं कि यहाँ पर धृतराष्ट्र जो उनको बहुत चिंता हो रही है, इसीलिए वो संजय से पूछते हैं कि उन्होंने वहाँ पे क्या किया। तो ये यही दर्शाता है कि जो धृतराष्ट्र हैं वो चिंता में है, और आप देखें तो पूरे महाभारत में वो चिंता में ही रहते हैं, और वो इसी कारण से क्योंकि उनका जो कर्म है वो धर्म से संबंधित नहीं है। तो इसलिए ये जो पहला श्लोक है भगवद् गीता का वो बहुत ही सुंदर श्लोक है। वो वास्तव में पूरी पृष्ठभूमि को आपके समक्ष रखता है और आपको दिखाता है कि किस प्रकार से ये जो पूरा संसार है ये वास्तव में धर्म क्षेत्र भी है और कर्म क्षेत्र भी है हमारे लिए, और जो हमारा कर्म है वो धर्म की ओर बढ़ना चाहिए। और यदि कोई व्यक्ति ऐसा है जो कि अपने धर्म को जो अपने धर्म का पालन नहीं करता है और अपने कर्म को अपने धर्म के अनुसार नहीं करता है तो वो अपने जीवन में कष्ट ही झेलता है। और आगे तो आप देखेंगे कि क्या होता है महाभारत में, धृतराष्ट्र जो है वो संजय द्वारा देखते हैं कि उनके सौ पुत्र सारे के सारे जो हैं मारे जाते हैं। तो आ, तो वही जो है वो यहाँ पे बताने का प्रयास किया गया है। तो इसलिए इस पूरे श्लोक में जो जो भाग है जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है वो ये धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र, क्योंकि वही है जो कि यहाँ पे मुख्य जो इसका विचार है उसको हमें बताता है। और हमको भी जो है अपना कर्म जो है वो धर्म के अनुसार ही करना चाहिए, तभी जो है हम अपने जीवन में सुखी रह सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि मैंने आपको यहाँ पे भगवद् गीता का पहला श्लोक ठीक से समझा दिया होगा। बहुत सारे श्लोक हैं इसमें। आप लोग मुझसे बहुत आग्रह कर रहे हैं कि मैं गीता के ऊपर वीडियो बनाऊँ, तो मैं आगे भी फिर कुछ और अपने श्लोक ऐसे जो कि मुझे बहुत अच्छे लगते हैं उनके ऊपर वीडियो बनाऊँगा। और यदि आपके पास में कुछ ऐसा आ, कोई भी सुझाव है इसको लेकर तो मेरे साथ साझा कीजिए, और हो सकता है कि यदि मैं कुछ कर सका तो मैं उसको लेकर कुछ करूँगा। चलिए यहीं पर मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। नमस्ते।